हेलो, आप सभी का स्वागत है Naveen gk gs YouTube channel पे। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आप सभी के लिए। bihar iti admission से रिलेटेड कमेंट जो भी छात्र आप सभी किए हैं, आप लोग वीडियो देख लीजिए, ठीक है। आप सभी के जो है कमेंट का reply इस वीडियो में मिलने वाला है। अगर आपके मन में भी जो है, अगर आप कमेंट नहीं किए हैं और आपके मन में भी जो है कोई सवाल है तो इस वीडियो को देख लीजिए। अगर सेम सवाल होगा तो आपका भी जवाब मिल जाएगा, ठीक है। तो हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं जो कि आपकी ज़रूरत के हिसाब से चॉइस फिलिंग से रिलेटेड हो गया, ट्रेड से रिलेटेड हो गया, सभी वीडियो अपलोडेड हैं। उसको ज़रूर से ज़रूर जा कर के देख लीजिए। एडमिशन से रिलेटेड है, ये चॉइस फिलिंग से रिलेटेड है, तो ये सब वीडियो ज़रूर से ज़रूर आप लोग विजिट कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो में हम comment का जवाब देते हैं आप सभी का, ठीक है। और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जुड़ जाइएगा हमसे, क्योंकि काफ़ी अपडेट आएंगे bihar iti में, इसलिए आप लोग का कोई भी चीज़ मिस्टेक नहीं हो। और काफ़ी वीडियो हम जो है अपलोड कर चुके हैं आपके ज़रूरत के हिसाब से, सभी वीडियो अपलोड है, उसको जा कर के एक बार ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। फालतू वीडियो देखने से कोई फ़ायदा नहीं है, सही वीडियो देखिए, सटीक वीडियो देखिए, आपको सही जवाब मिलेगा, ओके। और सही गाइडलाइन की बहुत ही आवश्यकता होती है इसमें, ठीक है। इसलिए आप सभी जो है सभी वीडियो हमारा जा कर के एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए comment पढ़ने से पहले आप लोग को बता देते हैं, यहाँ पर जो है यूट्यूब पे आइएगा, सर्च के ऑप्शन पे आइएगा और यहाँ पर लिख दीजिएगा नवीन और जीके डालिएगा तो जीएस ऑलरेडी आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर जो है आ चुका है। तो इस पर जो है क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है इस तरह से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर फोटो पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। फोटो पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद नीचे आ जाइएगा और नीचे देखिए वीडियो के सेक्शन में आना है, ठीक है। यहाँ पर होम हो गया, वीडियो के सेक्शन में, कम्युनिटी के सेक्शन में, प्लेलिस्ट जो भी देखना चाहते हैं आप अपने हिसाब से आइएगा, ठीक है। लेकिन आप लोग के लिए महत्वपूर्ण क्या है, वीडियो, तो वीडियो के सेक्शन में आइएगा। उसके बाद देखिए bihar iti admission से रिलेटेड हो गया, चॉइस फिलिंग से रिलेटेड हो गया, ट्रेड से रिलेटेड हो गया, कैसे चॉइस फिलिंग करना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं counselling से रिलेटेड हो गया, एडमिशन से रिलेटेड हो गया, ट्रेड से रिलेटेड हो गया। तो ये सब वीडियो जो है आप लोग ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पर जो है देख सकते हैं पूरे बिहार का जो है डिस्ट्रिक्ट बताया गया है, कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट में जो है कौन कौन कॉलेज है, कितना कॉलेज है, ठीक है। कट ऑफ लिस्ट भी जो है बताया गया है इसमें और टोटल सीट भी बताया गया। तो ये सब वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ज़रूर से ज़रूर विजिट कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए कल कौन कौन से छात्र comment किए हैं और आप लोग जवाब समझिए, ठीक है। इस वीडियो पे देख सकते हैं कल अपलोड हुआ था, रवि सिंह लिखते हैं मेरा तो 700 पार भी नहीं हुआ था, ठीक है। तो देखिए 700 पार भी नहीं हुआ तो अच्छी बात है। उसके बाद ये यस लिखते हैं, किस विषय पे यस लिखते हैं पता नहीं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर सर ईस्ट चंपारण ईबीसी में rank 57 है, तो यहाँ पर जो है इनका 57 है तो हो जाएगा, ईबीसी कैंडिडेट है, कोई बात नहीं। फर्स्ट व्यू यहाँ पर कृष्ण किंग लिखते हैं, तो चलिए कोई बात नहीं, अच्छी बात है, देख रहे हैं पहले तो आपको कोई भी चीज़ मिस नहीं होगा जो भी छात्र देखते हैं हमारा वीडियो, ठीक है। उसके बाद मनीष कुमार जी लिखते हैं 642 जो है इनका 642 रैंक है, सर कौन सा ट्रेड मिलेगा? तो कौन सा ट्रेड मिलेगा इस पर जो है बीसीईसी बोर्ड निर्भर करता है, ठीक है। आप लोग चॉइस फिलिंग सही तरीके से करेंगे, बीसीईसी बोर्ड के पास सारा बायोडाटा है आपका, ठीक है, जो कितना आपका नंबर आया है उस हिसाब से जो है आपको रैंक के हिसाब से दिया जाएगा ट्रेड, ठीक है। आप लोग सिर्फ चॉइस करेंगे, क्या ट्रेड मिलेगा ये बीसीईसी बोर्ड निर्धारित करेगा, ठीक है। उसके बाद एक एक क्लास लिखते हैं, गुरुजी इंफॉर्मेशन वीडियो लाने के लिए धन्यवाद। तो चलिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। उसके बाद चलिए मेरा एडमिशन होगा, तो एडमिशन तो भाई सभी का होगा, जितना सीट है उतना फुल तो ज़रूर से ज़रूर होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, ठीक है। उसके बाद शुभम कुमार जी लिखते हैं, सर मेरा यूआर में अट्ठारह सौ पंद्रह है और ईबीसी में चार सौ संतानवे, क्या मुझे डीजल मैकेनिक मिल सकता है? हाँ देखिए डीजल मैकेनिक या जो भी ट्रेड लेना है आपको तो उसको फर्स्ट में रखिएगा। जैसे इनको डीजल मैकेनिक लेना है तो फर्स्ट में रखेंगे तो इनका एडमिशन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि सभी बच्चे इलेक्ट्रीशियन फिटर इलेक्ट्रीशियन फिटर ऊपर में रखेंगे जिनका रैंक ज़्यादा भी है, तो उनका तो होने वाला है नहीं क्योंकि रैंक ज़्यादा है, और जो डीजल मैकेनिक रख देंगे तो इनका पहले कट ऑफ में आ जाएगा। तो ये भी एक आप लोग को ट्रिक बताए हैं, ध्यान रखिएगा। सर मेरा रैंक 800 है, तो 800 कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, ये डिस्ट्रिक्ट नहीं लिखे हैं। ईबीसी में 800 है तो कम चांस है, ठीक है, लेकिन हो सकता है, ऐसा नहीं है जो नहीं होगा। सचिन जी लिखते हैं थैंक यू सर, तो चलिए आपको भी धन्यवाद। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, सर मेरा टेंथ का एडमिट कार्ड खो गया है लेकिन मेरे पास उसका फ़ोटोकॉपी है, क्या मेरा एडमिशन हो पाएगा? तो चलिए हो जाएगा, आपका और भी डॉक्यूमेंट होगा टेंथ का तो उससे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए एक और चीज़ यहाँ पर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आया comment तो बता देते हैं, आप लोग का जो भी है डॉक्यूमेंट टेंथ का लगेगा, ठीक है। अगर C L C S L C eleventh का हो तो भी चलेगा, ट्वेल्थ अरे सॉरी ट्वेल्थ का हो या ग्रेजुएशन का हो तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डॉक्यूमेंट सभी जो है टेंथ का ही लगेगा, सिर्फ C L C S L C graduation में हो या ट्वेल्थ का हो कोई भी दिक्कत नहीं है, उसका लगेगा, ठीक है। तो आप लोग सारा डॉक्यूमेंट टेंथ का रेडी कर लीजिएगा और ये जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा हो जाएगा आप सभी का, मिलेगा कॉलेज से मिलेगा, लेकिन जो है जब आप कोर्स कंप्लीट करने वाले रहेंगे तब या उससे पहले एक एप्लीकेशन लिख करके देना होगा ज़रूरत के हिसाब से, तब फिर मिल जाता है कॉलेज से। तो आप लोग उसका कलर प्रिंट या फ़ोटो कॉपी ज़रूर से ज़रूर करा लीजिएगा। जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोग को अभी बता देते हैं, ध्यान में रखिएगा, बाद में मत कहिएगा जो सर ने बताया नहीं और ये हमारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा हो गया।
सभी का जमा हो जाता है, हमारा भी जमा हुआ था। और जब रजिस्ट्रेशन हो गया था, कोर्स कंप्लीट होने वाला था, तब हमने जो है एक एप्लीकेशन लिख कर के कॉलेज में जमा किया और सारा डॉक्यूमेंट हमें वापस मिल गया। तो वो एप्लीकेशन भी हमारे चैनल पे अपलोड है, उसको भी अगर लिखने की मन हो, नहीं लिखने आता हो तो जा कर के देख लीजिएगा, समझ जाइएगा, ठीक है। तो ये डाउट क्लियर हो गया होगा इस कमेंट से आप सभी का। उसके बाद देखिए गुलशन कुमार जी लिखते हैं, sir Nalanda ITI government college में हॉस्टल रहता है क्या? तो देखिए हॉस्टल तो रहता है लेकिन हॉस्टल मिलता नहीं है, क्योंकि हॉस्टल का यूज होता ही नहीं है। आप लोग अपना जहाँ घर है वहीं से पढ़िए या रूम लेकर के पढ़िए, ज़्यादा बेटर है। और एडमिशन होने के बाद ये सोचिएगा, ठीक है, जो कहाँ है आपका एडमिशन हुआ है। ओके, उसके बाद चलिए विवेक जी का कमेंट देख लेते हैं। सर मेरा डिस्ट्रिक्ट में 118 आया है और ईबीसी में 31 है, इलेक्ट्रीशियन और फिटर मिलेगा सर, मेरा डिस्ट्रिक्ट नवादा ही और मेरा विलेज मुजफ्फरपुर है। तो कोई बात नहीं, ईबीसी में अच्छा रैंक है आपका, मिल जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन फिटर मिल सकता है, अगर नहीं मिलता है तो दूसरा भी ट्रेड ले लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन रैंक ठीक ठाक है, अच्छा है। ओके, उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। पुरुषोत्तम कुमार जी लिखते हैं पूरा बिहार यूआर में इतना है, ठीक है, इक्कीस सौ अट्ठाईस और एससी में तीन सौ इक्कीस, डिस्ट्रिक्ट में यूआर में एक सौ बीस और पच्चीस एससी में। तो चलिए आपका भी एडमिशन हो जाएगा, लेकिन कौन ट्रेड मिलेगा ये आप लोग चॉइस फिलिंग कीजिएगा, बोर्ड निर्धारित करेगा। और ऑफलाइन में जाइएगा तब जा कर के आप डिसाइड कर सकते हैं, जो ट्रेड बचा हुआ रहेगा उसमें से चॉइस करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन फर्स्ट और सेकेंड राउंड में बोर्ड ही आपको चॉइस करके देगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर विक्की कुमार जी का देख लेते हैं। सर मेरा नाम सन्नी कुमार है, मैं नवादा डिस्ट्रिक्ट का हूँ, मेरा you are rank 160 आया है और जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंक 500 इतना है आया है। तो मुझे इलेक्ट्रीशियन फीटर, देखिए रैंक इनका ज़्यादा है तो इलेक्ट्रीशियन फीटर तो भूल ही जाइए, सभी लोग इलेक्ट्रीशियन फीटर सभी को मिलेगा तो और ट्रेड कौन लेगा, इसलिए जो है आप लोग ध्यान रखिएगा चॉइस फिलिंग करते टाइम। ओके, और इलेक्ट्रीशियन फीटर जो कह रहे हैं वो दो साल का होता है और पढ़ाई भी जम के करना पड़ता है। ट्रेड लेने से कोई मतलब नहीं है, आप लोग पढ़ते हैं, पढ़ाई करना आवश्यक है। कोई भी ट्रेड लीजिए, अच्छे तरीके से पढ़िए, हो सकता है जॉब। इलेक्ट्रीशियन फीटर में कंपटीशन भी ज़्यादा है और पढ़ना भी पड़ेगा, ठीक है। और फीटर थोड़ा हार्ड वर्क ज़्यादा हो जाता है। काफ़ी छात्र जो है फीटर लेकर के बाद में कहते हैं हमसे नहीं होगा ये ट्रेड, छोड़ देते हैं। तो ऐसा गलती नहीं कीजिएगा, आप लोग जो है भेड़िए की तरह मत चलिए, आप अपने हिसाब से चलिए, जो कौन सा आप कर सकते हैं, ठीक है, उस हिसाब से चलिए। ओके, उसके बाद देखिए यूआर में लिखते हैं राजकुमार, तो इनका जो है यूआर में अगर इतना रैंक है तो बहुत कम चांस है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी रैंक है। तो इसलिए जो पढ़ने लिखने पर ज़्यादा ध्यान दीजिए आप सभी।
उसके बाद चलिए दूसरा वीडियो ले लेते हैं। यहाँ पर जो है चॉइस फिलिंग से रिलेटेड आपको वीडियो हम प्रोवाइड करा दिए हैं। पिछले साल का हमारे पास स्क्रीनशॉट था, समझाने के लिए इस वीडियो को जो है हम अभी अपलोड किए हैं। जब लिंक एक्टिवेट होगा तो हम बता देंगे आप सभी को, ठीक है, वीडियो के माध्यम से। इसलिए हमारे चैनल से जुड़े हुए रहिएगा। अभी कोई लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है और काफ़ी वीडियो यूट्यूब पे देख रहा है जो अब आ गया चॉइस फिलिंग का डेट, अभी से चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, बहुत सारे फालतू फालतू वीडियो है। तो फालतू वीडियो देखने से क्या फ़ायदा है भाई, सही वीडियो दो ना, सही जानकारी दो, फालतू वीडियो से कोई फ़ायदा थोड़ी है, व्यर्थ में समय लेना किसी का। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कब आएगा। तो कब आएगा देखिए, जब भी आएगा तो नोटिफिकेशन जारी होगा। आप लोग को शॉर्ट वीडियो के माध्यम से भी हम सूचित कर देंगे और लॉन्ग वीडियो के माध्यम से भी बाद में सूचित कर देंगे, ठीक है। उसके बाद लिखते हैं कि गुरुजी प्रणाम। चलिए प्रणाम की अच्छी बात है, इनको comment का reply दे दिया गया है, सभी छात्र को देख सकते हैं। कैमूर वाला लाइक, कैमूर वाला लाइक ही लिखते हैं। नितेश कुमार जी दिल भेजें। उसके बाद जो है सही बोले हैं सर। चलिए ईबीसी में सीट कितना है, तो ईबीसी में सीट देख लीजिएगा डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से आप, ठीक है। इनका जो है सर ईबीसी rank छियासठ है, सिवान डिस्ट्रिक्ट से कौन सा ट्रेड ऊपर रखेंगे। तो देखिए आपको जो ट्रेड लेना है डीजल मैकेनिक या अदर ट्रेड, जैसे कि आपको हो जाएगा फर्स्ट राउंड के लिए, तो आप लोग इलेक्ट्रीशियन फिटर छोड़ करके भी अगर रखिएगा दूसरा ट्रेड फर्स्ट में तो हो सकता है फर्स्ट राउंड में ही आपका निकल जाए। तो आप लोग जानकारी ले लीजिएगा कौन सा ट्रेड जो है बेस्ट है। ट्रेड से रिलेटेड वीडियो हम प्रोवाइड करा दिए हैं, और भी कहीं से जानकारी ले लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जानकारी जितना रखिए उतना बेस्ट है आपके लिए, ओके। उसके बाद चलिए यहाँ पर दीपू यादव जी लिखते हैं, क्या सर अगर हम ग्यारह क्लास में नाम लिखा हैं तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ देखिए यहाँ पर ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, आप लोग समझिए। जो एलेवेंथ कर रहे हैं अभी सपोज that, तो अगर आईटीआई में एडमिशन लीजिएगा तो सीएलसी लगेगा ही। सीएलसी अगर आपके पास है तो आईटीआई में एडमिशन ले लीजिए, एलेवन को स्टॉप कर दीजिए, ठीक है। और आईटीआई इधर से कर लीजिए, उसके बाद फिर एलेवन कर लीजिए, नहीं तो जो है ट्वेल्थ फिनिश कर लीजिए, उसके बाद जो है आप आईटीआई कीजिए तो ज़्यादा बेटर है। दोनों डिग्री अगर एक साथ करते हैं तो आगे चल के हो सकता है कभी दिक्कत आए। ऐसे तो पहले हो जाता था, लेकिन अभी जो है रेगुलर क्लास करना होगा आपको, तो क्लास दोनों जगह पॉसिबल है तो आप लोग कर सकते हैं, करने में कोई दिक्कत नहीं। लेकिन वही है जहाँ पे आईटीआई का डिग्री दीजिएगा वहाँ पे ट्वेल्थ का डिग्री नहीं लगाना होगा। अगर ट्वेल्थ प्लस आईटीआई मांग दिया तो आप लोग को डिग्री नहीं देना होगा, नहीं तो फॉर्म नहीं भरना होगा, ठीक है। तो इसलिए जो कहते हैं एक कोर्स कीजिए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा आप सभी छात्र के लिए, ठीक है। दो दो कोर्स साथ में भी किए हुए हैं, कर भी सकते हैं, लेकिन आगे क्या होगा इसका कोई जानकारी नहीं दे सकते हैं, हो भी बच भी सकते हैं, फंस भी सकते हैं, ठीक है। इसलिए कोशिश कीजिएगा एक डिग्री आप लोग प्राप्त करें और फोकस के साथ पढ़िएगा, ठीक है।
और जो भी फॉर्म निकले, अगर टेंथ पास कर गए हैं और जो भी गवर्नमेंट फॉर्म निकलता है, आप लोग अभी से ही भरना शुरू कर दीजिए और तैयारी करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। कंपटीशन ज़्यादा है, जितना पढ़ेंगे उतना आगे बढ़ेंगे, ठीक है, इसलिए ध्यान में रखिएगा आप सभी। उसके बाद कृष्णा जी लिखते हैं, सर जी मैं मोतिहारी ज़िला से हूँ, मेरा एस सी रैंक इतना है, एडमिशन हो जाएगा। एडमिशन हो जाएगा, आपके comment का reply हमने दे चुका है, ठीक है। और उसके बाद देखिए एक और महत्वपूर्ण comment है, सर वैशाली में टोटल तीन आईटीआई कॉलेज है, लेकिन बहुत दूर है, मेरा यहाँ से एक बगल में है, तो केवल उसी कॉलेज का नाम दे सकते हैं चॉइस फिलिंग में। हाँ बिल्कुल दे सकते हैं, इसीलिए आप लोग को कॉलेज लिस्ट हम प्रोवाइड करा दिए थे, जो आप लोग देख लीजिएगा, तीन कॉलेज है या चार कॉलेज है, कहाँ कहाँ कितना दूरी पर है, ठीक है। उस हिसाब से जब चॉइस फिलिंग कीजिएगा तो आप जो है अपने डिस्ट्रिक्ट में जितना भी ट्रेड होगा उसको चॉइस फिलिंग कर दीजिएगा, या आपके फैमिली जहाँ रहते होंगे वो अगर दूसरे डिस्ट्रिक्ट में होंगे तो वहाँ एडमिशन लेना चाहते होंगे तो उसका फिर नीचे में सेलेक्ट कर लीजिएगा। हो सके अपना डिस्ट्रिक्ट में नहीं होगा तो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में सीट ज़्यादा रहेगा तो वहाँ हो सकता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ को जो है आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चॉइस फिलिंग का कितने दिन टाइम रहता है, तो चॉइस फिलिंग का जो है कम से कम तो एक वीक दिया ही जाएगा आप लोग का जो है चॉइस फिल करने के लिए, ठीक है। ओके, तो इस चीज़ को जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा, एक सप्ताह दिया जाता है, आप लोग को घबराना नहीं है। डेट जब निर्धारित होगा तो तुरंत नहीं कीजिएगा, आप लोग एक दो दिन बीतने दीजिएगा, फिर चॉइस फिलिंग कीजिएगा सब कुछ समझ के, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे आप सभी छात्र। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है हम जमुई डिस्ट्रिक्ट से है, मेरा ईबीसी में इतना rank है, अच्छा ट्रेड मिल जाएगा, तो अच्छा ट्रेड मिल सकता है, ठीक है। आप लोग चॉइस फिलिंग ढंग से कीजिएगा, बस हम इतना ही कहेंगे, ठीक है। सर टोटल सीट कितना है, तो टोटल सीट से रिलेटेड वीडियो बना दिए हैं, आप लोग बाद में आए हैं तो चैनल पे विजिट करके ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर ईस्ट चंपारण का comment है, चॉइस फिलिंग करते समय अपने ज़िला ही चुनेंगे, आधा ज़िला का जो है भी, तो देखिए अदर ज़िला का भी चॉइस कर सकते हैं, अपने ज़िला का भी चॉइस कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर टोटल सीट 800 या जितना भी शो होगा उतना भी चॉइस कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। लेकिन आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट और जहाँ ले सकते हैं एडमिशन वहीं का चॉइस कीजिएगा, ज़्यादा बढ़िया है। चॉइस करने के लिए तो जितना शो होगा उतना चॉइस करेंगे आप लोग और उसका बाद लॉक करेंगे, यहाँ पर चॉइस कीजिएगा तो दिख जाएगा, ठीक है। तो जब आप लोग कीजिएगा तो खुद ब खुद समझ में आ जाएगा, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पर तिरासी rank है नालंदा डिस्ट्रिक्ट से, तो क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा? तो गवर्नमेंट कॉलेज जो भी छात्र बोल रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। जब चॉइस फिलिंग कीजिएगा तो प्राइवेट कॉलेज कीजिएगा तो वहाँ पर एक भी कॉलेज नहीं आएगा, यानी कि इसमें प्राइवेट कॉलेज से में जो एडमिशन नहीं होता, इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर जिनका एडमिशन होगा उनका गवर्नमेंट कॉलेज में ही होगा, ठीक है। तो इसलिए जो आप लोग ध्यान में रखिएगा, गवर्नमेंट कॉलेज में इसके माध्यम से एडमिशन होता है। प्राइवेट में तो आप लोग कभी भी जाइए, पैसा दीजिए, एडमिशन हो जाएगा। पच्चीस हज़ार बोलेगा, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार तक आपसे लेगा। सब एग्ज़ाम फिनिश करके जो है एग्ज़ाम फ़ी तो ये फ़ी तो वो फ़ी, प्रैक्टिकल फ़ी, ये सब जोड़ा जाता है। और गवर्नमेंट कॉलेज में ज़्यादा कुछ नहीं है, फॉर्म भरने में हज़ार से कम ही लगता है, एडमिशन में आपको हज़ार रुपया के आसपास लगता है बस। और उसका बाद स्कॉलरशिप भी मिल जाता है। तो ये सब जो है ज़्यादा कुछ परेशानी नहीं है इसमें, ठीक है। बिहार में टोटल सीट कितना है तो आप लोग वीडियो देखिए, ठीक है, बाद में कमेंट करते हैं, जो हमारे रेगुलर छात्र हैं उनको पता होगा। तो चलिए तीसरा वीडियो लिए हैं, यहाँ पर जो है गर्ल्स और बॉयज़ जो है ट्रेड से रिलेटेड आप लोग को वीडियो हम प्रोवाइड करा दिए हैं, उसको जा करके जरूर से देख लीजिएगा। और देखिए यहाँ पर फर्स्ट सेकेंड व्यू लिखते हैं, तो चलिए अच्छी बात है, रॉबिन्स जी लिखते हैं यहाँ पर, सर आपके जैसा कोई नहीं बताता है पूरे यूट्यूब पर, थैंक यू सो मच. तो चलिए रॉबिन्स जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्यारा सा comment के लिए, ठीक है। फर्स्ट व्यू लिखते हैं तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है। सर काउंसलिंग कब से होगा? तो काउंसलिंग देखिए दो सप्ताह के आसपास, दो से तीन वीक तक जो है आप लोग का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, एक सप्ताह का टाइम दिया जाएगा चॉइस फिलिंग में, ठीक है। तो आप लोग चिंता ना करें, अभी एक सप्ताह बीता है और दूसरे सप्ताह में हो सकता है लिस्ट जारी कर दिया जाएगा, यानी कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, तो आप लोग को हम सूचित कर देंगे वीडियो के माध्यम से। तो हमारे चैनल से जुड़े रहने का फ़ायदा आप लोग को मिल रहा होगा और आगे भी मिलेगा, इसलिए जो है कहते हैं चैनल से जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन सेम है, मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में से हैं, तो चलिए अच्छी बात है, कहीं से भी रहिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर लिखते हैं सर टेंथ का सर्टिफिकेट मार्कशीट क्लास टेंथ का नहीं मिला है जी, क्या करें, हमारा एडमिशन नहीं हो पाएगा। देखिए यहाँ पर अभी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में टाइम है, ठीक है, अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में काफ़ी टाइम है, तीन से चार सप्ताह है। तो चॉइस फिलिंग होगा, उसके बाद तो फिर अलॉटमेंट रिजल्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तब तक आपके कॉलेज या स्कूल में जा कर के पता कीजिएगा, आ जाएगा तो अपना डॉक्यूमेंट निकाल करके उसके बाद रखिएगा सुरक्षित, प्रिंट वगैरह करा लीजिएगा, फोटोकॉपी करा करके एक्स्ट्रा रख लीजिएगा और फिर एडमिशन हो जाएगा। तो अभी टाइम है, अभी तुरंत ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, अभी टाइम लगेगा अच्छा खासा, ठीक है। उसके बाद देखिए सर जी कास्ट सर्टिफिकेट एक साल के बीच में के चाहिए क्या? तो देखिए, कोई भी रहेगा कास्ट सर्टिफिकेट अगर रिसेंट का हो तो अच्छी बात है, नहीं तो कास्ट बदलता नहीं है बारी बारी से, तो पुराना भी होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जो है आपका आवासीय भी होना चाहिए, ओके। और एक और comment है यहाँ पर, ओपन रैंक और डिस्ट्रिक्ट रैंक दोनों से काउंसलिंग करवा सकते हैं। तो देखिए, यूआर के हिसाब से भी जो है पहले चॉइस फिलिंग आप लोग कीजिएगा तो रैंक कार्ड यानी कि अलॉटमेंट रिजल्ट दिया जाएगा। उसके बाद यूआर के हिसाब से भी अगर जाते हैं तो आप लोग जो भी कैटेगरी है आपका उसी का सीट मिलता है, लेकिन कहने के लिए जो है यूआर से कट ऑफ निकाला जाता है, यूआर से उठाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग डाउट ख़त्म हो गया होगा जो आप लोग का दोनों से होगा, बस एक बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आप लोग को अलॉटमेंट रिजल्ट होगा और बस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और आपका एडमिशन होगा। तो इसलिए जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा, यूआर से भी जाइएगा तो कैटेगरी का सीट ही मिलता है, लेकिन कहने के लिए यूआर से कट ऑफ निकाला जाता है, यूआर के हिसाब से जो है रैंक आपको ट्रेड दिया जाता है, ठीक है। तो इसलिए आप सभी ध्यान रखेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का दिल से।